जिस वक्त नेपाल की प्रधानमंत्री पुश्क कमल दहल प्रचंड भारत का दोरा कर रहे थी। उसी वक्त नए संसद भवन में लगाए गए अखंड भारत की एक तस्वीर को लेकर नेपाल में विवाद खड़ा हो गया। दरसल हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन का उत्खाचन किया था। इस भवन में एक विवित चित्र है जोसे अखंड भारत का नक्षा बताया गया है। जो मौझूदा दोर में पाकिस्तान में हैं। लेकिन प्राचीन भारत का हिस्सा थे। भारत के विवित चित्र में नेपाल के हिस्से को दिखाने के बाद वहां की राजनितिक दल और मुख्य विपक्षी दल भड़क गये। नेपाल के लोगों का कहना है कि भारत के संसद भवन में लगे विभित चित्र में गौतम बुद के जनमस्तली को दिखाना ऐसा लग रहा है। मानों भारत नेपाल के इस छेत्र को अपना बना रहा है और अपना दावा यहां पर कर रहा है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि आखिर अकंड भारत में लुंबीनिया और कपी अपनिस्तान, बांगलादेश, भुटान, मालदी, मयामार, नेपाल, पाकिस्तान और श्रिलंका हैं वो कभी अखंड भारत का हिस्सा हुआ करते थे। चंद्रगुप्त मोर्या ने बिखरे हुए गनराज्यों को मिला कर एक बार फिर से संगठित किया था। चंद्रगुप्त मोर्या का जनम इसापूर में पाठली पुत्र में हुआ था जो की वर्तमान में बिहार का हिस्सा है। अब आपको यह बताती हैं कि आखिर कैसे बातन होने के साथ ही अखंद भारत एक बार फिट से बिखर गया। जिससे शक, साथवाहक, किन, शंग, दक्षिन भारत में चौल, चौर और पांधव जैसे सामराज्य बने। श्री लंका के अखंद भारत के चौल और पांधव सामराज्य का हिस्सा थे। लेकिन तेरा सु 2010 श्री के बाद श्री लंका आजाद हो गया। बात में यहां अंग्रेजों ने शासन किया लेकिन अंग्रेज इसे अलग देश मानते रहे। अफगानिस्तान में भी 870 श्री में अरब सेनापती, याकूब, एल्स, फिर मुगल और अंत में ब्रिटेन का कब्सा था। साल 1907 ब्रिटेन ने भुटान को भी अखंद भारत से अलग कर दिया और वहां पर राजशाही की स्थापना की। साल 1937 में बर्मा भी भारत से अलग हो गया। साल 1947 में पाकिस्तान भारत से अलग हुआ। और 1971 में भारत पाकिस्तान की बीच हुई जंग ने पाकिस्तान को दो हिस् वीर सावरकर की किताब My Transportation for Life में अखंड भारत का जिक्र किया गया है इस किताब के अखंड भारत में पाक और चीन अधिकरत कश्मीर के लावा पाकिस्तान का सिंद भी शामिल है वीर सावरकर को ही RSS के अखंड भारत का जनक माना जाता है साल 1937 में हिंदू महासभा के 19-वे वर्षकान पर वीर सावरकर्प ने कहा था कि हिंदुस्तान को अखंड रहना चाहिए इसमें कश्मीर सिरामिश्वरम तक सिंद से असाम तक शामिल है अब भारत और नेपाल की बीच नक्षे कोली कर पहली भी विवाद हो चुका है कुछ सा एक मानचित्र प्रकाशित किया था इस मानचित्र के बाद नेपाल ने भी प्रतिक्रया देते हुए एक नक्षा जारी किया था जिसमें काला पानी को नेपाल का हिस्सा बताया गया था